हेलो बच्चों, let's read the question first. Bt toxin is harmful to insects like lepidoterans, tobacco budworm, armyworms, coleopterans, beetles, dipterans, flies and mosquito और all of the above. Bt toxin in insects में से किसके लिए हार्मफुल माना जाता है ये हमें यहाँ पे स्टडी करना है। तो ये जो यहाँ पे की कॉन्सेप्ट यूज किया जाएगा वो किया जाएगा बीटी कॉटन का। बीटी कॉटन में यहाँ पे जो बीटी यूज किया गया है ये लिया गया है बाय बैक्टीरिया जिसका नाम होता है बसिलस थ्यूरिंजिएंसिस। बसिलस थ्यूरिंजिएंसिस। इस बैक्टीरिया के अंदर ना एक जीन पाया जाता है जिसको हम क्राई जीन बोलते हैं। ये क्राई जीन एक टॉक्सिन को प्रोड्यूस करता है जो काफ़ी सारे इंसेक्ट्स की डेथ कॉज करवाता है। काफ़ी सारे ऐसे इंसेक्ट्स जो यूजफुल क्रॉप्स को ख़राब कर देते हैं, उनकी यील्ड्स को बर्बाद कर देते हैं। अब ये बात आती है कि बसिलस थुरिंजिएंसिस को ये नुकसान क्यों नहीं पहुंचाते हैं टॉक्सिन, क्योंकि ये जो जीन होता है इससे जो प्रोटीन बनता है ना ये इनएक्टिव फॉर्म में होता है, यहाँ पे प्रेजेंट इनएक्टिव फॉर्म में होता है। एंड इसे एक्टिवेट होने के लिए, एक्टिव फॉर्म में होने के लिए इसको चाहिए होता है एल्केलाइन पीएच। एंड ये एल्केलाइन पीएच इसको कब मिलता है? इंसेक्ट के गट से, यानी स्मॉल इंटेस्टाइन में इसको वहाँ पे एल्केलाइन पीएच मिलता है, जिसकी वजह से एक्टिवेट हो जाता है। एक्टिवेट होकर के जो एपिथेलियल सेल्स होती है ना वहाँ पे प्रेजेंट, उनसे जाके बाइंड करके वहाँ पे क्रिस्टलाइज होकर के उनका लाइसिस यानी उनको फाड़ देता है उन सेल्स को, जिसकी वजह से इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। बसिलस थुरिंजिएंसिस की वजह से होता है ये। क्राइजीन जो होता है प्रेजेंट होता है, क्राई प्रोटीन भी बोलते हैं, टॉक्सिन होता है ये। अब बात आती है ये किन इंसेक्ट्स पे। देखो सबसे पहले जो आ, क्या किया साइंटिस्ट ने, ये जीन जो है इस जीन को एक्सट्रैक्ट करके डाल दिया कॉटन में, कॉटन में डाल दिया। कॉटन में बहुत ज़्यादा बॉलवॉर्म होते थे, बॉलवॉर्म देखने को मिलते थे। ये बॉलवॉर्म जो होते हैं ये लेपिडोप्टेरन्स होते हैं जो कॉज करते हैं बॉलवॉर्म्स। ये बॉलवॉर्म्स बहुत ज़्यादा कॉटन की यील्ड को ख़राब करते थे। अब हुआ क्या कि इन्होंने जीन डाल दिया क्राई प्रोटीन वाला कॉटन के अंदर, तो जैसे ही बॉलवॉर्म इस इनएक्टिवेटेड प्रोटीन को खाता था ना, वो एक्टिवेट हो जाता था इनके अंदर जाकर के, जिसकी वजह से इनकी डेथ हो जाती थी। तो यहाँ पे बिना कोई इंसेक्टिसाइड यूज़ किए, बिना हमारी फील्ड को कोई नुकसान पहुंचाए, इन्होंने बहुत अच्छे से इंसेक्टिसाइड की तरह काम किया इस जीन ने, और इस वजह से ये इको फ्रेंडली भी माना गया। तो अब बात आती है ये किन किन इंसेक्ट्स पे और यूजफुल है। क्या ये केवल बॉलवॉर्म के लिए है? नहीं, ये लेपिडोप्टेरन्स पे भी काम करता है। लेपिडोप्टेरन्स, कोलियोप्टेरन्स, कोलियोप्टेरन्स पे भी काम करता है, dipterans पे भी काम करता है ये, एंड हेमिप्टेरन, हेमिप्टेरा पे भी काम करता है, हेमिप्टेरन्स, हेमिप्टेरन्स, नेमाटोड्स, इन पे भी काम करता है ये। तो काफ़ी मेजॉरिटी ऑफ इंसेक्ट्स पे काम करता है, इसलिए इसका right answer all of the above हो जाएगा। I hope you understand well. Best of luck and thank you.